सब्सक्राइब करें Science With VS channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैथ्स के super videos।
Hey guys, this is Manpreet और आप देख रहे हैं Science With VMS। हमारा एक्सरसाइज RS Aggarwal का 13B चल रहा था, उसका हम लोगों ने 12 क्वेश्चन तक कर लिया था। ये 13 नंबर क्वेश्चन है, यानी कि 13B का ये 13 नंबर क्वेश्चन है। चलिए देखिए क्वेश्चन कहता क्या है। सबसे पहले if sec theta plus tan theta is equal to p, देखिए sir sec theta plus tan theta का आपको वैल्यू दिया है p, और आपको प्रूफ क्या करना है, शो करना है आपको कि sec theta minus tan theta is equal to one upon p. देखिए सर, आप लोगों ने पिछली अगर वीडियोस देखी होगी या पिछले क्वेश्चंस तो आप लोगों ने बनाए होंगे, डायरेक्ट 13 पे थोड़ी आए होंगे। हाँ, तो उन क्वेश्चंस में आपने देखा होगा कि आपको माइनस में वैल्यू दिया होता है, प्लस में निकालना होता है, प्लस में दिया होता है माइनस में निकालना, ऐसा तो काम हम लोग बहुत बार कर चुके हैं। लेकिन सर इसके बाद देखिए क्या है, hence show that cos theta, cos theta का वैल्यू आपको चाहिए। तो सर वो भी कुछ नहीं है, sec थीटा का वैल्यू अगर हम निकाल लें इक्वेशन से तो cos theta, sec theta क्या होता है, वन अपॉन कॉस, कॉस का रेसिप्रोकल sec, sec का जो भी वैल्यू आएगा उसको रेसिप्रोकल कर देंगे और हमारा cos का वैल्यू आ जाएगा। यहां तक भी आसान है सर, ये भी आसान है, चलिए मान लिए। लेकिन उसके बाद आपको क्या दिया है, sin थीटा दिया है। ये भी आसान ही होगा सर, आप लोगों के लिए तो सब आसान है, जो भी पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए सब आसान होता है, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन बनाना। देखिए देखिए आपको गिवन क्या है, पहले उसको लिखते हैं। हमको सर गिवन है ना कि sec theta plus tan theta is equal to p. देखिए सर ये हमको गिवन है, और कुछ गिवन है क्या सर? नहीं, और सब हमको प्रूफ करना है सर। देखिए sec theta plus tan theta is equal to p है, ठीक है, तो इससे हमको कहाँ जाना है सर, माइनस में जाना है। लेकिन माइनस में जा सकते हैं क्या? ऐसे ही नहीं जा सकते हैं। लेकिन क्या करेंगे यार ये, चलिए देखिए हमको एक फॉर्मूला पता है। कौन सा फॉर्मूला पता है? We know, हम जानते हैं। आज फॉर्मूला वाला बादल नहीं बनाएंगे सर, ऐसे ही फॉर्मूला लिखेंगे। क्या जानते हैं सर कि sec square theta minus tan square theta is equal to क्या होता है, वन होता है। ये पता है ना, किसको किसको पता है सर? हाथ उठा दीजिए। सबको पता है, मुझे पता है, है ना। अब देखिए ये फॉर्मूला क्या है, अगर आपने मेरी intro wali Video देखी होगी, देखिए एक आ, मतलब रिक्वेस्ट है आप लोगों से, रिक्वेस्ट नहीं है ऐसे ही, अगर आपको ट्रिग्नोमेट्री टेंथ का आधे घंटे के अंदर रिकैप करना है, रिवाइज करना है, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा intro wali Video का, वहां से जाके आप देख सकते हैं। उसमें ट्रिग्नोमेट्री टेंथ का पूरा आधे घंटे के अंदर खत्म किया हुआ है, ठीक है। हाँ, मैं नहीं बनाया वो Video. देखिए sec square theta minus tan square, उसमें मैंने ये चीज बताया हुआ कि sec square theta minus tan square theta is equal to one, यानी कि a square minus b square is equal to one. A square minus b square क्या होता है फार्मूला सर? अभी आप जोर से बोलिएगा सर कि ए ए प्लस बी है ना इंटू ए माइनस बी, यही तो होता था सर हमारा formula a square minus b square का, है ना, इज इक्वल टू वन। देखिए ये मैंने बताया हुआ है, सारा कुछ इलेबोरेट किया है उसमें, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए सर क्या sec theta plus tan theta, sec theta plus tan theta is equal to p, इस पूरे का वैल्यू आपको क्या दिया है सर, p दिया है, इनटू क्या है, इनटू है sec theta minus tan theta. आप लोगों के दिमाग में तो अभी तक बन गया होगा क्वेश्चन, मुझे लग रहा है, बिल्कुल सर बन गया है, है ना। हाँ, अब ये देखिए p इधर मल्टीप्लाई में, इधर जाके डिवाइड में, यानी कि sec theta minus tan theta is equal to one upon P. Sir यही तो प्रूफ करना था, यही तो शो करना था सर, हमने कर दिया ना। वेरी गुड सर, बहुत अच्छे सर। अब देखिए, अब आपको क्या चाहिए ना, आपको चाहिए कॉस और साइन। देखिए आप लोगों ने बचपन में क्लास एट में, बचपन तो नहीं होता है class eight, class eight class nine में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि सर जब भी आपको एक प्लस का इक्वेशन देता है, जब भी आपको माइनस का इक्वेशन देता है, तो अगर उन दोनों को हम प्लस कर देते हैं या उन दोनों को माइनस कर देते हैं तो हमको एक वैल्यू मिल जाती है। सर किसकी वैल्यू मिल जाती है? किसी की भी मिल जाए सर, या तो सेक की मिल जाए तो टेन की मिल जाए, देखा ही हम लोगों ने करके। तो चलिए ना करते हैं। देखिए सर ये हमारा इक्वेशन वन मान लेते हैं इसको, ठीक है, और इसको मान लेते हैं इक्वेशन टू, ठीक है ना। दोनों को क्या कर दें पहले आप, आप लोग बताइए सर, क्या करें, ऐड कर दें? चलिए सर ऐड कर देते हैं। Adding, adding equation, equation one and two, ठीक है ना सर। हम लोगों ने क्या किया, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐड कर लिया। आप लोग खुद से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं भी करके दिखा देता हूं, क्योंकि आप लोग बोलेगा नहीं सर आप चीटिंग करते हैं, आधा ही बताते हैं। देखिए सर ये हमारा इक्वेशन वन है, इक्वेशन वन लिखते हैं, sec theta plus tan theta is equal to क्या है सर, पी गिवन है। दूसरा इक्वेशन क्या है, दूसरा इक्वेशन आया हमारा कि sec theta minus tan theta is equal to one upon P. देखिए सर ये चीज आप ऐसे भी अप्रोच लगा सकते हैं कि देखिए आपको sec थीटा का ही तो वैल्यू पूछा है, कॉस क्या है सर, कॉस वन अपॉन सेक ही तो है, आपको सेक का ही तो वैल्यू चाहिए ना, और क्या है, और कैसे आप अप्रोच लगा सकते हैं। देखिए यहां क्या है, p plus one, p plus one, p minus one, यानी कि आप दोनों को प्लस कीजिएगा इक्वेशन को, तब ना प्लस में वैल्यू आएगी सर। ऐसे आएगी क्या? नहीं आएगी सर। चलिए ठीक है करते हैं। अब देखिए इन दोनों को अगर हम प्लस करते हैं तो हमारे पास क्या हो जाता है, देखिए प्लस माइनस क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, सेक प्लस सेक, प्लस में तो सेक सेक क्या हो जाएगा, टू सेक थीटा, है ना, और ये p plus one upon P दिख रहा है ना? हाँ सर दिख रहा है। देखिए sir sec plus A, A plus A, two A होता है, वैसे sec plus A, sec plus sec क्या हो गया, two sec is equal to, इधर वाला भी तो प्लस होगा, p plus one upon P, ठीक है। ये p plus one upon P को यहीं सॉल्व कर दें क्या? नहीं सर जगह नहीं है, कैसे कर दीजिएगा, अगले साइड करते हैं क्या। यहां देखिए हमारे पास क्या आया, यहां हमारे पास आया कि two sec theta is equal to P plus, देखिए नीचे क्या है, यहां पे पी है और यहां पे वन, अच्छा रुकिए यहीं लिखते हैं क्या, नहीं तो इधर दिक्कत हो जाएगा। क्या है sir, p plus one upon P, ठीक है। देखिए इसके नीचे क्या है, वन है और पी है, दोनों का एलसीएम लेंगे तो क्या होगा, पी ही ना होगा सर, पी वन जा पी, ठीक है। अब देखिए ये जो पी है इस वन से डिवाइड होगा, पी ही होगा, फिर पी ऊपर मल्टीप्लाई होगा, पी पहले से भी है, पी इंटू पी क्या हो जाएगा, पी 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 स्क्वायर हो जाएगा, प्लस यहाँ क्या है वन है तो वन लिख दिए, पी स्क्वायर प्लस वन। अब आप बोलिएगा सर क्या, सर क्या बोलिएगा कि सर ये तो ऐसा आने लगा हल्का हल्का, प्लस में वैल्यू चाहिए था, प्लस में वैल्यू आने लगी सर हमारी, लेकिन सर और देखिए यहां क्या है, टू मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में, यानी कि टू पी हो जाएगा, और यहां क्या आ जाएगा simply sec theta is equal to इतना। अब हमारा sec theta इतना है तो इसका रेसिप्रोकल क्या होता है, cos theta. लिखना पड़ेगा क्या, लिखना पड़ेगा, ठीक है सर लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई कोई होगा जिसको समझ नहीं आएगा, जो मेरे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे, है ना। हाँ सर होता है, होता है। देखिए सर यहाँ क्या है हमारे पास, यहाँ है p square plus one by two P. देखिए सेक को वन अपॉन कॉस लिख सकते हैं ना, ये भी मैंने intro wali Video में प्रूफ करके दिखाया है, देख लीजिए सर, देख लीजिए, अच्छा लगेगा, मजा आ जाएगा। देखिए अब कॉस को ऊपर ले जाएंगे तो ये भी तो रेसिप्रोकल होगा, यानी कि टू पी ऊपर चला जाएगा तो टू पी ऊपर और नीचे आ जाएगा पी स्क्वायर प्लस वन, और इधर हमारा क्या आ जाएगा सिंपली कॉस थीटा। अब आप बोलिएगा सर क्या बोलिएगा कि बादल बना दीजिए, क्यों सर, क्योंकि ये क्या है, ये वही है जो हमको निकालना था, जो हमको प्रूफ करना था सर, ठीक है। देखिए सर हमारे यहाँ cos theta का वैल्यू आ गया। अब जब हमारा cos theta का वैल्यू आ चुका है तो इससे हम लोग क्या निकाल सकते हैं, इससे हम लोग निकाल सकते हैं, अरे मैंने दूसरा इक्वेशन मिटा दिया अपना गलती से, कोई बात नहीं ऊपर लिख लेते हैं, क्या है ना। हाँ देखिए सर ये फर्स्ट इक्वेशन है और सेकंड इक्वेशन क्या है हमारा, सेकंड इक्वेशन है सर कि ये है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, एकदम ठीक है। ये क्या है हमारा सेकंड इक्वेशन। देखिए हमारा cos theta का वैल्यू आ चुका है, ठीक है, cos theta का वैल्यू आ गया, यानी कि अगर हम एक फॉर्मूला देखिए, एक वीवीआई फॉर्मूला जो कि मैंने intro wali Video में आप लोगों को बताया था, क्या बताया था कि tan theta is equal to क्या, sin theta upon cos theta. आप बोलिएगा सर ये तो बच्चा वाला फॉर्मूला, ये वीवीआई क्यों लिखवाया था सर, क्योंकि सर ज्यादातर क्वेश्चन अभी तक आप लोगों ने ट्रिग्नोमेट्री पूरा बनाया होगा, थर्टीन बी तक तो, थर्टीन नंबर क्वेश्चन तक तो बनाया होगा आप लोगों ने जब इस Video को देख रहे थे तो, है ना। तो उसमें देखा होगा आप लोगों ने कि ये फॉर्मूला बहुत बार यूज हुआ है। एक ये फॉर्मूला है tan theta is equal to sine by cos, दूसरा वो है sine theta, sine square theta plus cos square theta is equal to one. मतलब आइडेंटिटी वाले तो तीनों इंपॉर्टेंट है, लेकिन सर ये जो tan theta is equal to sine by cos है, ये ज्यादातर आपको वीडियोस में मिलेगा, ज्यादातर वीडियोस ज्यादातर क्वेश्चंस में मिलेगा, ठीक है। देखिए हम वो मैटर नहीं करता, मैटर क्या कर रहा है यहाँ पे कि हमारे पास cos theta का वैल्यू है, ठीक है, और अगर हम tan theta का वैल्यू निकाल लें तो हमको साइन का वैल्यू मिलेगा ना सर। देखिए सर साइन का वैल्यू ही तो चाहिए हमको, मतलब साइन का वैल्यू दिया है, प्रूफ करना है, प्रूफ कर देंगे सर, वही आएगा अगर वैल्यू निकालेंगे। देखिए tan का वैल्यू इसमें पुट करेंगे, cos का वैल्यू पुट करेंगे तो साइन का वैल्यू आएगा ना इस फॉर्मूले से, बिल्कुल आएगा सर, बहुत बढ़िया सर। चलिए अब देखिए हम लोगों ने जब दोनों इक्वेशन को प्लस किया तो हमको सेक का वैल्यू मिला, यानी कि अगर हम माइनस कर दें, क्या लिख देते हैं यहीं पे, ठीक है, आप लोग अलग से कहिएगा कि अगर हम लोग सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन वन एंड टू या इक्वेशन टू फ्रॉम इक्वेशन वन, हम लोगों ने इक्वेशन टू को इक्वेशन वन से क्या किया, माइनस किया, इक्वेशन वन में इक्वेशन टू को माइनस किया, ठीक है। क्यों माइनस किया? क्योंकि देखिए p पहले है माइनस में भी, है ना, और जैसे प्लस कर रहे हैं सर वैसे ही माइनस भी करेंगे। चलिए ठीक है, अब देखिए माइनस करेंगे तो यहां माइनस हो जाएगा और यहां क्या हो जाएगा, माइनस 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 क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी कि टेन प्लस टेन क्या हो जाएगा, टू टेन थीटा, और यहां sec plus sec minus sec cut के क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा वन, नहीं सर जीरो हो जाएगा, वन कैसे बोल रहे हैं सर, है ना। और यहां क्या हो जाएगा, माइनस कर रहे हैं तो p minus one by p, ये हमारा क्या आ गया सर, tan थीटा का वैल्यू। नहीं सर सिंप्लीफाई कीजिए ना जैसे इसको किए थे, है ना। एलसीएम लेंगे यहाँ पे तो एलसीएम क्या आ जाएगा, p, ये p से डिवाइड होगा वन से तो p ही रह जाएगा, p p p p p square minus one, ठीक है। अपने से करके देखिए अगर कंफ्यूजन है तो, ये टू इधर मल्टीप्लाई में इधर आके नीचे आ जाएगा, टू पी हो जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा टेन थीटा। देखिए सर जो चीज समझ नहीं आता है वो आप कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं वैसे, लेकिन खुद से अगर कर लीजिएगा ना, मतलब यहां सुनने के बाद अगर खुद से बना के देख लीजिएगा एक बार, तो मुझे पता है सर हो जाएगा आप लोगों से। देखिए अब हमारे पास क्या आ चुका है सर, हमारे पास आ चुके हैं हमारे कौन, टेन महाराज, टेन थीटा भी आ चुका है सर, कॉस थीटा भी आ चुका है सर। अब वी नो लिखिए यहीं पे, वी नो क्या जानते हैं सर हम लोग, हम जानते हैं कि tan theta is equal to sine theta upon cos theta, ठीक है। तो इसके बाद हम यहां लिखे या यहीं पे लिखते हैं, देखिए जगह नहीं है वैसे, स्पेस कम है सर, स्पेस का बहुत दुख है। ये देखिए यहाँ क्या है, डिवाइड में इधर आके मल्टीप्लाई में, यानी कि हम लिख सकते हैं कि sine theta is equal to क्या होता है sir, tan theta into cos theta भैया, ठीक है भैया, ठीक है। अब देखिए टेन थीटा का वैल्यू पता है, कॉस थीटा का वैल्यू पता है, दोनों को पुट कर दीजिए चल, ठीक है चल कर देते हैं। अब टेन थीटा का वैल्यू क्या है sir, P square minus one upon two P. Cos theta का वैल्यू क्या है सर, यहां देखिए बादल में बनाया हुआ है हम लोगों ने, two P upon P square plus one. कहीं कोई गलती नहीं हुआ ना? नहीं सर बिल्कुल नहीं हो रहा है, गलती पहली बार नहीं हो रहा है, है ना, हाँ हमेशा हो जाता है वैसे। ये देखिए टू पी टू पी कट गया और हमारे पास क्या वैल्यू आया सर, हमारे पास वैल्यू आया क्या सर कि sine theta is equal to क्या है, ऊपर में है पी स्क्वायर माइनस वन, नीचे में क्या बचा इधर P square P square P square plus one. बोला कीजिए सर, बोलिएगा ना तो मजा आता है सर। देखिए तीन बादल तीन प्रूफ्स, देखिए कैसे हम लोगों ने, मतलब ये प्रूफ नहीं है, ये हम लोगों को निकालना पड़ा। क्यों निकालना पड़ा? क्योंकि इसके बिना हमारा ये नहीं निकलता, ठीक है। कॉस थीटा हमको प्रूफ करना था, है ना, और क्या प्रूफ करना था, ये ये भी हम लोगों ने प्रूफ किया और ये साइन थीटा भी हम लोगों ने प्रूफ कर दिया। चलिए यहीं तक था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मिलते हैं आगे।